साथियों, आप सुनना शुरू कर चुके हैं हमारा नया video hybrid work culture opportunities and challenges. यह विषय वर्तमान में बहुत इंपॉर्टेंट विषय बनता जा रहा है। लोग इस इशू को लेकर इस विषय पर काफी चर्चाएँ कर रहे हैं। इस विषय में कुछ ऑर्गेनाइजेशंस इसके फेवर में हैं, कुछ इसके अगेंस्ट में हैं। हम उन्हीं पर आज चर्चा करेंगे कि यह कहाँ बहुत बढ़िया से लागू किया जा सकता है, किस किस को अपॉर्चुनिटीज क्रिएट किए हैं और कहाँ कहाँ ये चैलेंज की तरह अभी भी देखा जा रहा है। मैं आपसे यह भी निवेदन करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकॉन दबाकर यह सुनिश्चित करें कि इस तरह की जानकारी सबसे पहले मिले। हम आपकी जानकारी देने के लिए सदैव तत्पर। तो आज बात करते हैं हम नए विषय को लेकर कि what is hybrid work culture. It is a flexible work model that supports a blend offline, remote, and on the go workers. It offers employees to autonomy to choose to work where, wherever and however they most productive. तो यहाँ यह मतलब है कि हम कहीं से भी, इसमें ऑफिस में रहना या घर में रहना भी, वर्क फ्रॉम होम भी कंपलसरी नहीं है, आप कहीं से भी काम कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए कंडीशन ये है कि आपका जॉब एक जगह वाला ना हो। तो इस विषय को लेकर बहुत सारे आज की डेट में चर्चा का विषय है और मूनलाइटिंग इसी विषय के कारण एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा बनकर पिछले कुछ दिनों से चर्चा का विषय बना हुआ है। आइए हम बात करते हैं hybrid working a new world opportunities और it's a some challenging job which is possible और not possible. तो अपॉर्चुनिटीज की बात पहले करते हैं। अपॉर्चुनिटीज में talent is the biggest opportunity of remote working. अब से पहले अच्छे टैलेंट को हायर करना, उसे रिटेन करना एक बहुत बड़ा विषय था, लेकिन जब से ये hybrid work culture concept start हुआ है तब से टैलेंट को अट्रैक्ट करना, रिटेन करना और डेवलप करना आसान हो गया है। इसीलिए अब टैलेंट के लिए बहुत ज़्यादा मारामारी बड़े शहरों में नहीं या बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में नहीं रह गई है। इन्होंने हमारी सभी देशीय, राज्यीय, अंतर्देशीय सब सीमाओं को तोड़ दिया है, उनको पार कर एक पूरे संसार को एक विलेज की तरह डेवलप कर दिया है। कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि जो पहले रिस्क था, यदि रिस्क मिटिगेटिंग का प्लान आपका स्ट्रांग है तो आप इसका बेनिफिट बहुत अच्छे ले सकते हैं, आपकी अपॉर्चुनिटीज बहुत हाई हैं। नंबर तीन हम बात करते हैं ग्रेटर एफिशिएंसी। जिन लोगों ने इस मॉडल को चूज किया है और इसके बेनिफिट को समझा है, जिन्होंने इसको ठीक से अपनी टीम को कोलोबरेट करने की, टीम को कोच करने की, काउंसिल करने की, यूनाइट कर remote लोकेशन से वर्क कराने की अपनी विधा में पारंगत हासिल की है, वो इसका बेनिफिट बहुत अधिक ले रहे हैं। अब हम बात करते हैं जो आज के जमाने में उन दस मुद्दों की जिन पर hybrid work culture सक्सेसफुली काम कर सकती है, वो एनवायरनमेंट क्या-क्या है। सबसे पहला एनवायरनमेंट पर focus on the core employee engagement. आप अपने एम्प्लॉय के एंगेजमेंट लेवल को बढ़ाने के लिए उन चीजों पर फोकस कीजिए, वह चाहे वो वर्क स्टेशन पर हो या remote में काम कर रहा हो। यदि आप एम्प्लॉय एंगेजमेंट की बात करते हैं, एम्प्लॉय वेलनेस की बात करते हैं, तो आप टीम बनाकर अपना काम बेहतर कर सकते हैं। नंबर दो, do away with top down communication. इसका बेनिफिट उन लोगों ने बहुत अधिक लिया है जो कम्युनिकेशन के मास्टर हैं, क्योंकि इसमें टॉप डाउन कम्युनिकेशन होता है, इसलिए कम्युनिकेशन वर्बल हो या रिटन हो, किसी भी मोड से हो, किसी भी माध्यम से हो, लेकिन कम्युनिकेशन में क्लैरिटी और कम्युनिकेशन का साइज छोटा होना बहुत आवश्यक है ताकि कम्युनिकेशन की प्रॉब्लम्स ना क्रिएट हो जाएं। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्नॉलेज the human experience. जितना हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जमाना धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है, उतना हम ह्यूमन टच कम होते जा रहे हैं, जबकि एआई कभी भी ह्यूमन टच का अल्टरनेट नहीं हो सकती, क्योंकि आदमी फीलिंग्स और इमोशंस के साथ काम करता है। यदि हमने उसकी फीलिंग्स और इमोशंस को एनकैश नहीं किया तो we can not take his, his और हर प्रोडक्टिविटी हंड्रेड परसेंट। तो कभी भी चैलेंज ये बना है या इसको अपॉर्चुनिटी कहें कि आप जो एक्नॉलेज कर लेते हैं ह्यूमन एक्सपीरियंस को, वो इसका बेनिफिट लेते हैं, और जो उसमें पीछे रह जाते हैं उनके लिए चैलेंज बन जाता है। नंबर नेक्स्ट हम बात करते हैं क्रिएट कम्युनिकेटिंग कम्युनिटी। जिन ऑर्गेनाइजेशंस ने अपने एम्प्लॉय को एक कम्युनिटी की तरह डेवलप कर लिया है, उनके साथ टच है, चाहे वो किसी भी माध्यम से है, उनको कम्युनिकेशन टाइम पर है, सबकी वेलबीइंग की हम बात करते हैं, नेटवर्क स्ट्रांग है, तो वहां इसका बेनिफिट बहुत अधिक है। नंबर नेक्स्ट बात करते हैं बी माइंडफुल अबाउट टाइम, क्योंकि जब हम hybrid work culture में काम करते हैं तो कोई सुपरवाइजर होता नहीं, कोई कंट्रोलर होता नहीं, तो अपने टाइम का हमें खुद मैनेज करना पड़ता है, वरना टाइम कब कहाँ किस एक्टिविटी में चला जाता है। हम टाइम मैनेजमेंट के मास्टर होना आवश्यक है। तो जो लोगों को अपने टाइम को मैनेज करने का कला सीख ली है, जो अपने एक एक सेकंड को यूज करने लगे हैं, अब मिनट की बात नहीं, एक एक सेकंड को यूज करने लगे हैं, वो इसका बेनिफिट ले रहे हैं। Those organizations are growing like anything, those employees are growing like anything. और जो अपने समय प्रबंधन में अभी ठीक से नहीं है उनको कहीं कहीं ये चैलेंज भी लगता है। नंबर सिक्स की हम बात करते हैं, see and use the whole play ground. आपको वर्ल्ड एक स्मॉल विलेज की तरह बन गया है, तो आप पूरे प्ले ग्राउंड को कहीं भी किन्हीं भी परिस्थितियों में अपने फेवर में यूज कर सकते हैं। Don't play in corner, don't think I have very small space. You play in the whole ground, enjoy your life, increase your productivity, deliver your service और product in time and enjoy. Next बात करते हैं हम define outcomes and let your team deliver. आप आउटकम पर फोकस करें, प्रॉब्लम्स पर नहीं। You should be the part of solution, not a problem. और अपनी टीम को डिलीवरी के लिए आगे बढ़ाएं। नंबर आठ हम बात करते हैं वैल्यू पीपल ओवर डेस्क। आप उन लोगों की वैल्यू अधिक कीजिए जो अपने डेस्क पर रहकर, मूवमेंट में नहीं, प्ले में नहीं, जो डेस्क पर रहकर या जो अपना एक सिस्टमेटिक अप्रोच में ज़्यादा काम करते हैं, please do some additional value to them and enjoy their life, enjoy your life, increase your productivity, deliver in time. Next है अप योर मीटिंग्स गेम। आप बार-बार अपने as a coach, as a counsel आप लोगों के साथ कनेक्ट करिए, कोलोब्रेशन की बात कीजिए, उनको प्रॉब्लम्स को remote से, वो चाहे आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या आपका कोई और मीडिया जो आपने डेवलप कर लिया वो हो, उससे उनकी प्रॉब्लम के भागीदार बनकर उनको हमेशा यह महसूस कराइए I am with you. तो यह आपकी जो मीटिंग करने का टाइम है, जो भागदौड़ होती थी, वो सबको भी आपके बेनिफिट में लाता है। नंबर दस, बी लेस सुपरवाइजर। आप किसी का वॉचमैन की तरह, सुपरवाइजर की तरह काम मत कीजिए, बी ए कोच, और उसको उसके जो पोटेंशियल है उसको बाहर निकालने के लिए उसकी मदद कीजिए। Then he और she will do the drastic job. तो आप एज ए कोच काम कीजिए, not as a supervisor. तो ये दस मुद्दे हैं जिनसे आप इसको बढ़ा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि hybrid work culture के बेनिफिट क्या हैं, अपॉर्चुनिटीज क्या क्या आई हैं। Number one, improved work life balance. इन्होंने अपने वर्क लोगों के या अपने एम्प्लॉय के वर्क लाइफ बैलेंस को बढ़ा दिया है। अब एम्प्लॉय को पहले की तरह प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जो रिज्यूमिंग टाइम था वो या ट्रेवलिंग टाइम था वो बहुत कम हो गया है। नंबर दो, more efficient use of time. लोगों को समय की कदर करना सिखा दिया है। लोग एक एक सेकंड का, एक एक मिनट का हिसाब रखने लगे हैं और अपने आप को उस समय को एज ए मनी खर्च करते हैं और अपनी लाइफ को, अपने प्रोफेशन को, अपने करियर को आगे बढ़ाते हैं। नंबर तीन है control over work hours and work locations. जिन व्यक्तियों ने या जिन एम्प्लॉय ने अपने कार्य के घंटों और कार्य के लोकेशन को, स्थानों को निश्चित कर लिया है और उनमें वो 100 परसेंट प्रोडक्टिविटी के साथ डिलीवरी दे रहे हैं, they are enjoying. तो यह इनके बड़े बेनिफिट हैं। नंबर चार, इसका एक बेनिफिट है बर्नआउट मिटिगेशंस। जो पहले की तरह बहुत भाग दौड़ थी वो सब अब कम हो गई है। आप घर में रह करके कैजुअल में या नॉन फॉर्मल ड्रेस में बैठ करके अपना काम कर सकते हैं एंड you can deliver. तो जो भागदौड़ का टाइम था, जो आने जाने का टाइम था, जो ट्रैवलिंग का टाइम था, जो ट्रैवलिंग की टसल थी, जो ट्रैवलिंग के इश्यूज थे, वो सब खत्म हो गए हैं। नंबर पाँच है हायर प्रोडक्टिविटी। जब आप घर पर रह के काम करते हैं तो you can devote more time, you can concentrate more and more and you can deliver better and effective. Number six है flexibility for employees to work in ways that are most effective for them. यह एम्प्लॉय को यह अवसर देता है, अपॉर्चुनिटी देता है कि आप जैसे जिस परिस्थिति में, जिन हालातों में अधिक से अधिक प्रोडक्टिविटी दे सकते हैं उनको आप यूज कीजिए, तो उनसे उनकी प्रोडक्टिविटी और क्वालिटी क्वांटिटी बढ़ती जा रही है। अब हम बात करते हैं कि इसके चैलेंजेस क्या हैं। इसके लिए जानना बहुत जरूरी है। आज वर्तमान में कुछ मैं डेटा आपके साथ शेयर कर रहा हूं। सत्तर परसेंट एम्प्लॉय महसूस करते हैं कि उन्हें कभी ना कभी ऐसे रिस्की बिहेवियर से गुजरना पड़ा है अपने टाइम में, जिसमें उनको लगता है कि हम कभी भी ट्रैप हो सकते हैं। नंबर दो, सत्रह परसेंट एम्प्लॉय ऐसे हैं जिन्होंने अपने इक्विपमेंट को, वो लैपटॉप हो, अपना डेस्कटॉप हो या कोई और मोड हो, जिसको उन्होंने दूसरे को भी यूज करने के लिए अलाउ किया है, जिससे साइबर सिक्योरिटी बहुत रिस्की हो जाती है, बढ़ जाती है। नंबर तीन है, 53 परसेंट एम्प्लॉयज ऐसे हैं जो रिस्की ऐप को यूज करते हैं, जिनका मिसयूज किया जा सकता है, क्योंकि आज की डेट में हैकर्स और डिजिटल मीडिया में जो एक्सपर्ट बैठे हैं वो उन ऐप्स के सहारे हमारे डेटा में सेंध लगाकर उसको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है 24 percent of C level executives of IT companies कहीं ना कहीं जो साइबर सिक्योरिटी है उसको ब्रीच कर देते हैं और उसके लिए अननेसेसरी उनको समय भी और पैसा भी पे करना पड़ता है। तो ये इसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेज हैं, इसीलिए इनके चैलेंजेस को समझना, जानना बहुत आवश्यक है। नंबर वन, सबसे पहला इसमें है अनकॉन्शियस बायस, कि जब हम किसी से फेस टू फेस मिलते नहीं, फीलिंग्स और इमोशंस की बात होती नहीं, तो हम जाने अनजाने किसी ना किसी के प्रति बायस हो जाते हैं, जिससे ज़्यादा बात होती है या जिससे बार बार बात होती है या जिससे मेरी कनेक्टिविटी ज़्यादा है, उन लोगों से मैं बायस्ड हो जाता हूँ। This happens because there are less face time. You do not see the employee because they work from home or most of all of the time. In the sense, hybrid model problems often seem from the face that remote workers suffer more because they are not seen. जो दूर से काम करते हैं उनको आप देखते नहीं हैं, इसलिए बायसनेस से बचने के लिए आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। नंबर दो, डिल्यूशन ऑफ कल्चर। भारत में वैसे ही कल्चर का बहुत बड़ा इशू है और यहाँ जो अपनी hybrid work culture को डिफाइन ठीक से नहीं कर पाते हैं या एम्बिड नहीं कर पाते हैं, उनमें यह इशू ज़्यादा है और फिर वहाँ कल्चर डाइल्यूट हो जाती है और उसके रिजल्ट खराब आने लगते हैं। जब हम ऑफिस में नहीं कल्चर बना पा सकते हैं तो remote एनवायरनमेंट में तो कल्चर बनाना और भी कठिन काम है, तो यह एक बड़ा चैलेंज है। नंबर तीन है सीमलेस कनेक्टिविटी। आज भी भारत में इंटरनेट की कनेक्टिविटी कहीं ठीक है, कहीं नहीं है, कहीं वीक है, कहीं फास्ट है, तो वह एक बड़ा इशू है और यह चैलेंज अभी भी बना हुआ है और यह एक बड़ा इशू बनकर हम लोगों के लिए एज ए चैलेंज हम इसको सॉल्व करने में लगे हुए हैं। नंबर नेक्स्ट, ट्रांसपेरेंसी, कि हम किस डेटा को किसके साथ कब कहाँ कैसे यूज कर लेंगे, जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने मून नाइन्टी की बात की थी। ट्रांसपेरेंसी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि डेटा मेरा कितना सेफ है, मैं उसके लिए भी हमेशा ट्रैप हो सकता हूँ। नंबर पाँच है डीप एंगेजमेंट, कि मैं अपने एम्प्लॉयज को जब भी कभी मुझे सक्सेस मिलती है या मेरा प्रोजेक्ट टाइम पर पूरा होता है या मेरे को कोई बड़ा कोई एंजॉय करना है अपनी सक्सेस को अपनी टीम के साथ, तो मैं नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि इमोशनली मैं कनेक्ट नहीं हूँ, मैं नेट पर कनेक्ट हूँ, मैं इक्विपमेंट से कनेक्ट हूँ, तो खाली मैसेज भेज देने से वह एनवायरनमेंट जनरेट नहीं होता जो आमने सामने इकट्ठे होकर we can collaborate and we can enjoy. Next है हमारा एम्प्लॉय वेलबीइंग, क्योंकि एम्प्लॉय remote में है, आप remote में है ना, तो कभी-कभी बताने में कम्युनिकेशन गैप हो जाता है, कभी-कभी उसके पास तक हमें उसकी मदद करने में गैप हो जाता है, तो यह एक बड़ा मुद्दा है। तो एम्प्लॉय आइसोलेटेड महसूस करता है। नंबर सात है कोलोबरेशन। जब कोई टिपिकल इशू आता है या कोई नई हम सर्विस में वैल्यू एडिशन ऐड करना चाहते हैं तो कोलोबरेट करना मुश्किल होता है because of above said reasons जो हमने अभी थोड़ी देर पहले कहे।
और उसकी वजह से बड़ा इशू बनकर कोलोब्रेशन में प्रॉब्लम आने लगती है। तो collaboration is a big issue. इनसे बचने के लिए कुछ उपाय हैं जिनको मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप चाहें तो हमें बुलाकर इन इशू पर बात कर सकते हैं। हम आपके यहाँ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंटल एक्टिविटीज के द्वारा इन पर चर्चा कर इन विषयों को खत्म करने की कोशिश कर सकते हैं। Number one, training managers to handle remote teams. जो हमारा कोर काम है, मैं और मेरी organisation VK dynamic leadership centre, हम इसी काम को करते हैं कि how to handle the team in a remote locations. तो ट्रेनिंग और मैनेजर, जो ट्रेनिंग मैनेजर है या जो ट्रेनिंग की एक्टिविटीज है, डेवलपमेंटल एक्टिविटीज है, उनको स्ट्रांग बनाना बहुत जरूरी है। नंबर दो, बिकम एन एग्जाम्पल। आप एवरेज काम मत करिएगा, एक रोल मॉडल की तरह एक एग्जाम्पल बनिएगा और लोग आपको फॉलो करें। नंबर तीन, establishing trust and company culture. जब तक अपने एम्प्लॉय के साथ आप ट्रस्ट नहीं बनाएँगे तब तक आप कोई कल्चर नहीं बना सकते, इसीलिए आपको ट्रस्ट बनाना बहुत आवश्यक है। नंबर नेक्स्ट है गुड हैबिट्स एंड माइंडसेट। अपनी टीम में अच्छी आदतों का विकास करें, उनके माइंडसेट को पॉजिटिव रखें, नेगेटिविटी से बचा के रखें। और उसके अलग तरीके हैं उनके स्ट्रेस को डील करने के लिए समय समय पर, how to remove stress, how to handle stress, how to handle conflict, इस तरह की कुछ एक्टिविटीज में उनको इन्वॉल्व करते रहें। नंबर नेक्स्ट है एनकरेजिंग ओपन कम्युनिकेशन। आप बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन की स्टाइल को डेवलप करें, क्योंकि 90 या 85% प्रॉब्लम्स because of communication होती हैं। यह डेटा पूरे संसार में सबको विदित है, इसीलिए हमें कम्युनिकेशन का मास्टर होना बहुत जरूरी है। नंबर नेक्स्ट है ensuring equal treatment remote and office workers. यह एक बहुत जरूरी मुद्दा है। जो लोग आपके नज़दीक रहते हैं आप उनसे बायस्ड हो जाते हैं, और जो remote में काम कर रहे हैं उनकी प्रोडक्टिविटी हायर होने के बाद भी उनको ऐसा लगता है कि हमें इसमें प्रॉब्लम है। इस साल के परफॉर्मेंस अप्रेजल में यह बात देखने को मिली कि जो लोग remote में काम कर रहे थे उनको लोगों ने ठीक से अप्रेज नहीं किया, और जो नज़दीक में थे या जो उनसे अधिक कनेक्ट करते रहते थे उनको अप्रेजल कर उनको हाई रेटिंग दी। ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स हमें देखने को मार्केट में मिली। नंबर नेक्स्ट है क्रिएटिंग ए कोलोबरेटिव एनवायरनमेंट, कि आपको जब जरूरत हो तो सब लोग एक साथ मिलकर कोलोबरेट करें। उसके लिए हमें कुछ नए टूल्स एंड टेक्निक्स डेवलप करनी होंगी। नंबर नेक्स्ट है अलाउिंग चॉइस ऑफ वर्क। लोगों को अलाउ कीजिए जो जहां से जिस तरीके से जिस सिस्टम से काम करना चाहता है उनको अपना पार्टनर बनाइए। Don't treat them as an employee.
तो ये जो एम्प्लॉय और पार्टनर का कंसेप्ट है, ये भी अब हमें remote या hybrid work culture में समझना पड़ेगा। नंबर नेक्स्ट है managing feelings and isolation in hybrid work culture. जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बात की थी कि हम जब तक अपने एम्प्लॉय की या अपने पार्टनर की फीलिंग्स और इमोशंस को टेक केयर नहीं करेंगे, तब तक हम उसकी प्रोडक्टिविटी 100 परसेंट नहीं ले सकते। इसीलिए उसकी फीलिंग्स और इमोशंस को ट्रैक करने के लिए हमें उससे नेटवर्किंग के थ्रू कभी ना कभी दिन में 24 घंटे में एक बार बात करना आवश्यक है। नंबर नेक्स्ट है बीइंग एम्पैथेटिक विद एम्प्लॉयज। आप एम्प्लॉय पर ट्रस्ट कीजिए, वो जो कहता है उसको मानकर उसके साथ एम्पैथेटिक रहिए। एम्पैथेटिक का मतलब है कि जब उसको जिस चीज में आपकी जरूरत है, provide the resource, be the caretaker, be the supporter and enjoy your life. इससे अधिक जानना समझना चाहते हैं तो आप मुझे या मेरी ऑर्गेनाइजेशन वीके डायनामिक लीडरशिप सेंटर को कांटेक्ट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। शीघ्र ही मिलते हैं इस आशा के साथ कि आपको यह वीडियो अवश्य पसंद आया होगा। आप अपने मित्रों को भेजेंगे और इसका बेनिफिट लेकर मेरे।